देश की राजधानी दिल्ली में हुए कथिट शराब घोटाला मामले में दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजिवाल की गिरफतारी से हरकंप मच गया है। केजिवाल को गुरुवार शाम एडी ने सीम हाउस से ही गरफतार कर लिया और इस तरह से वो दिल्ली शराब नीती घोटाले के फेर में फसने वाले चोथे बड़े नेता बन गए हैं। कोरोना काल के बाद साल 2021 में लागू की गई शराब नीती तो रद हो चुकी है। लेकिन इसके लपेटे में आने वाले कई बड़े नेता जेल पहुच चुके हैं। वो खुद हर मन से चिला चिला कर कह रहे थे कि मोधी सरकार उनसे डर गई है। मोधी सरकार उन्हें लोग सभाचुनाव के लिए प्रचार नहीं करने देना चाहती और इसलिए कभी भी उन्हें गिरफतार कर सकती है। यही वज़े है कि केजरिवाल लगातार उत्तर से लेकर दक्षर तक तमाम विपक्षी दलों को एक जुट करने में लगे थे। उसी कॉंग्रिस के साथ गले मिल रहे थे जिसके भ्रस्टाचारी नेताओं की लिस्ट अभी अपने हाथों में लेकर खुमा करते थे। लेकिन केजरिवाल की कोई तिकड़ काम नहीं आई। जिन जांच एजनसीज पर वो मोदी के एजन्ट के रूप में काम करने का आरूप लगाते थे, अब उसी जांच एजनसी के दफ्तर में रात गुजारने को मजबूर हो गए हैं। वैसे देखा जाए तो केजरिवाल के गिरफतार करने की नौबत नहीं आती अगर वो सही समय पर सही तरीके से जांच एजनसीज के सामने पेश हो जाते। इडी ने केजरिवाल से करीब दो घंटे पूश्टाच की और उसके बाद गिरफतार कर लिया। अब आपको गुरवार के दिन हुआ पूरा घटना क्रम बताते हैं। गिरफतारी से पहले कि अर्विन केजरिवाल दिल्ली हाई कोट से राहत मांगने पहुँचे थे लेकिन वहां से भी उन्हें निराशा हाथ लगी। हाई कोट ने एडी से केजरिवाल पर लगे तमाम आरोपों की फाइल मांग ली। बंद कमरे में फाइल देखने के बाद मामले की सुनवाई कर रहे जज ने केजरिवाल को राहत देने से मना कर दिया। इसके बाद एडी की एक टीम केजरिवाल के घर पूश्टाज के लिए पहुँची। एक तरफ दिल्ली सीम से एडी पूश्टाज कर रही थी तो वहीं दूसरी तरफ सीम आवास के बाहर आम आदमी पार्टी कारिकरताओं की भीड एकठा होने लगी। महुल बिगरता देख सुरक्षा का भारी बंदोबस किया गया। रात होते होते खबर आई कि एडी ने दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन के जिवाल को गिरफतार कर लिया है। बताय जा रहा है कि दिल्ली की शराब नीती में हुई गरबडियों के बारे में अर्विन के जिवाल को पूरी जानकारी थी। इस मामले में के जिवाल से पहले दिल्ली के उप मुख्यमंत्री रहे मनेश सिसोधिया, राजसभासांसत संजय सिंग समेथ कई बड़े नेता पहले ही गिरफतार हो चुके हैं। ये बात तो सब जानते हैं कि दिल्ली CM को ED अब तक 9 बार समन भेज चुकी है, लेकिन केज रिवाल एक बार भी ED के सामने पेश नहीं हुए। ऐसे में ये जानना भी जरूरी है कि आकर क्या थी वो शराब नीती जिसके रद्ध होने के बाद भी आम आदमी पार्टी नेताओं की गिरफतारी का सिलसला जारी है। दिल्ली सरकार ने साल 2021 में शुरू की गई, अपनी शराब उतपाज शिलक नीती में कई बदलाव किये थे। नई नीती में शराब पीने की मिनिमम एज 25 से घटा कर 21 साल कर दी गई। सरकारी शराब ठेकों को पूरी तरह बंद करके सारे ठेके निजी हाथों में सौपे गए। प्राइविट फेंडर्स को लेकर स्टोर का लाइसंस जारी किया गया। शराब के अलग-अलग ब्रैंट्स के लिए रेजिस्ट्रेशन के अलग-अलग मांधन बनाई गये। दिल्ली के बाहर के छेत्रों में प्राइस इटर्मिनेशन जैसे फैक्टर्स को ध्यान में रखा गया। इसमें सालाना शराब वेंडिंग लाइसंस शुल्क में भी बढ़ोतरी का प्रस्ताव था। इसे 8 लाक रुपए से बढ़ाकर 75 लाक रुपए किया गया। दिल्ली सरकार ने शराब के रीटेल बिजनस से हाथ खीच लिया था। बोली लगाकर 849 प्राइविट सेलर्स को लाइसंस दिये। हलाकि कोविट महामारी के बीच भी केज रिवाल की नई शराब नीती का खूब विरोध हुआ। टिंडर आवंटिन के दौरान शराब कारोबारियों को बेहसाब फायदा पहुचाने के आरोप लगे। जिसके बाद दिल्ली के उपरा जिपाल, वीके सकसेना ने दिल्ली उत्पाथ शुलकनीती 2021-22 की चांच शुरू करवाई और इस तरह के जिवाल ने उनके खिलाफ मोर्चा खोल दिया। सकसेना ने दिल्ली के टौप ब्यूरोक्रेट की एक रिपोर्ट के आधार पर आपचारिक रूप से CBI से जाच करने की मांग की जिसके बाद सिसोधिया पर नियमों को तोड़ने और शराब विक्रेताओं को फायदा पहुचाने का आरोप लगा। संजय सिंगर अफ्तार हो गए। दूसी तरफ एडी ने एक प्रेस नोट में अर्विंद के जिवाल को मामले में साजिश करता बताया। एडी ने कहा कि बियारस की नेता के कविताने के जिवाल और आप नेताओं के साथ मिलकर नई शराब नीती तयार की थी। ये पूरी साजिश साथ इंडिया की एक शराब लॉबी को फाइदा पहुचाने के लिए रची गई थी। अब एडी की माने तो नई शराब नीती के लिए आप और साथ लॉबी के बीच पूरे 100 करोड रुपे की डील हुई थी। ये पूरा पैसा आम आदमी पार्टी को मिल भी गया था। दिल्ली के सीम के जिवाल का नाम कुछ आरोपी और गवाहों के बयानों में सामने आये था। इडी ने दावा किया कि शराब नीती मामले में आरोपी विजे नायर अकसर के जिवाल के ओफिस जाता था। ये नायर ही था जिसने इंडो स्परिट के मालिक समीर महेंद्रू को के जिवाल से मिल वाय था। साउथ लॉबी से पहले आरोपी और अब गवा बने रागहों मगुंटा ने कहा था कि उनके पिता जो आंद्रप्रदेश की सत्ताधारी पार्टी वाय सार कॉंग्रिस के सांसद हैं वो शराब नीती के बारे में जादा जानकारी लेने के लिए केजरिवाल से मिले थे। वहीं मनीश सिसोधिया के पूरु सचिव सी अरविन ने 7 दिसंबर 2022 को अपने बयान में बताये था कि मार्श 2021 में उन्हें सिसोधिया से मंत्री समों की एक ड्राफ रिपोर्ट मिली थी। उन्होंने दावा किया कि जब वो सिसोधिया के बुलाने पर केजरिवाल के घर गए तो वहां सतेन जैन पहले से मौजूद थे। सियर्वन ने कहा कि उनके सामने जो दस्तावेज पेश किया गया उसे उन्होंने पहली बार देखा था जो कि मंत्री समों की किसी बैठक में ऐसे किसी प्रस्ताव पर चर्चा नहीं हुई थी। लेकिन उन्हें इसी डॉक्यूमेंट के आधार पर एक मंत्री समों की रिपोर्ट तयार करने के लिए कहा गया। इस रिपोर्ट में शराप का थोक कारोबार निजी लोगों को देने की बात थी। मनिश्ची सोधिया को शुरू में फरवरी 2023 में पहले CBI ने और फिर ED ने मनी लॉंडरिंग मामले में गरफतार किया था। बाद में उन्होंने दोनों मामले में दिल्ली हाई कोर्ट से जमानत मांगी थी लेकिन उनकी जमानत याचिका खारिज हो गई। तीस माई 2023 को अदालत ने CBI मामले में याचिका खारिज करते हुए कहा कि उनका हाई प्रोफाइल स्टेटस गवाहों को प्रभावित कर सकता है। सिसोधिया ने दिल्ली हाई कोर्ट के इस फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी लेकिन वहाँ से भी उनको कोई राहत नहीं मिली। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी अपील खारिज करते हुए कहा कि एक मने लॉंडरिंग के प्रात्मे कर्णुमान सही लग रहे हैं। सिसोधिया की गिरफतारी के बाद तो जैसे आम आदमी पार्टी के उल्टे दिन शुरू हो गए। पहले राजसभा सांसत संजय सिंग, फिर केसी आर की बेटी के कविता और अब खुद अर्विन केजरिवाल का नमबर लग गया है। केजरिवाल की गिरफतारी से सियासत भी गर्म हो गई है। लेकिन अब देखने वाली बात ये होगी कि अगर उन्हें सुप्रीम कोड से भी कोई राहत नहीं मिली तो क्या होगा। क्या केजरिवाल का भी अपने साथियों के साथ तिहार जेन जाना तै है और अगर केजरिवाल गए तिहार तो वहां से कैसे लोगसभाचनाव की तैयारी करेंगे ये अपने आप में सबसे बड़ा सवाल है। तो फिलाल की इस खबर में बस इतना ही बाकी खबरों के लिए रहें श्रेष्ट भारत पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत